नमोना राएंजी मित्रो बात करेंगे आज इंटर्वियू में सफलता क्यों नहीं मिलती और इंटर्वियू में अगर आप जा रहे हैं तो क्या उपाए करके जाएं कि आपको पहली बार में सफलता मिल जाए पहली बात करूंगा आपकी जनमलगन कुंडली की आपकी जनमलग कुणली के अंदर सूर्य यदी कमजोर है और सूर्य यदी पांच डिग्री से कम है तो आपको इंटर्वियों में जाते समय जो confidence होना चाहिए जो self confidence आना चाहिए वो नहीं आ पाएगा दूसरी सिचझेशन यदि सूर्य यदी आपका डियतर है कि सूर्य के साथ यदी बुद्ध के वार्नी के ग्रह हैं बुद्य कमजोर होगया सूर्य के साथ सब अस्त हो गई तब भी परिशानी आएगी और चंद्रमा मन्न के स्वामी मन को बचलित करने में जब्स बहुत बड़ा रोल है और मन को एकागर करने में भी चंद्रमा का रोल है तो सूर्य चंद्र बुद्ध और उसके बाद आगे ब्रश्पती ब्रश्पती आपकी कुंडली में एजुकेशन के बुद्धी के परदाता गुरू जुपिटर टीचर तो अगर इन चार ग्रहों का कॉंबि देख लो आपकी कुंडली में ठीक है तो आप जिंदिगी में कभी मार नहीं खाएंगे पहली बाग और दूसरी बात दोस्तों उपाये बता रहा हूं बड़ा शांदार लिख लो याद कर लो रिकोर्ड कर लो आपके लिए इस्पेशली आपके लिए बुल रहा हूं आप क वी सारी चीजों के इंटर्व्यों हो सकते हैं उन मातां पित्य के भी इंटर्वई होते आजकल चोटे-छोटे बच्चों का स्कूल में एड़िसन कराने हैं En invit iika अभी किसी भी चीज में हो सकता है, शाक्षात कार के लिए अगर आप जाना चाहरे हैं तो यह उपाई कर लीजिएगा, उपाई क्या है, एक लाल धागा और पीले धागे को आपस में जोड लीजिएगा, एक बराबर में, लाल धागा और पीले धागे को दोनों बराबर में को जोडना है और उसके बाद गंठें लगानी है उसमें साथ बाद पहली गंठ लगाएंगे तो क्या बोलेंगे जै गनेश काटो कलेश फिर दूसरी गंठ लगाएंगे जै गनेश काटो कलेश जै गनेश काटो कलेश जै गनेश काटो कलेश इस प्रकार से दोस्तों बोलते साथ गांठें लगानी है दागे के अंदर और उस दागे को आपने गनेश महराज के चरणों में लगा करके जै गनेश काटो कलेश मंत्र बोलते हुए गनेश जी के चरणों में लगा करके धूब दीब करके दो लड़ू का भोग लगा के गनेश महराज को और उस धागे को अपने पास संबाल के रख लीजिए जिस में काम के लिए जा रहे हैं वो काम जब आपका सफल हो जाए उसके पस्चाद उस धागे को आपने बगवान के सामने मंदिन में चड़ा दीजिएगा या को पेड की जड़ में या गमले के अंदर कहीं दबा दीजिएगा बस यह उपाय करना है दोस्तों करके देखेगा रिजल्ट इश्वर्य कृपा से जरूर मिलेंगे आपको दूसरा दोस्तों सूर्य को जल दिया करें और घर में जो पिता हैं दादा हैं बड़े बुजर्ग हैं उनके चरणों में हात लगाने से उनकी सेवा करने मात्र से सूर्य ठीक हो जाते हैं और सारे के सारे ग्रह तो आपको पता है उपाए बहुत ज़्यादा काम करेगा और यह धांगे वाला उपाए कीजिएगा रिजल्ट देखेगा मिलेंगे मिलेंगे बिल्कुल देवे जी बिल्कुल जी बिल्कुल जो इंटर्व्यू की बात आ रही है बिजनस की बात आजे किसी भी अक्षित्र में आ जाए आप यह उपाए कीजिएगा आपको रिजल्ट मिलेंगे जय गनेश काटो कलेश